दोस्तों नमस्कार, मैं हूं ब्रजेंद्र, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस वीडियो सेशन में। जैसा कि आप सभी ने उत्तर प्रदेश टीटी परीक्षा की आंसर की देखा और I think सभी ने मिलाया होगा और सभी शॉक्ड भी होंगे कि इतना कैसे गलत दिया जा सकता है किसी आंसर की में, और ऐसा ऐसे क्वेश्चन जो वाकई एकदम डेड श्योर सही विकल्प है तो वो यहाँ पे आंसर की में गलत विकल्प ही दिया जा रहा है। ऐसा क्यों किया जा रहा है, ये बहुत ही चिंतनीय विषय है, क्योंकि एक तरफ तो 6 जनवरी को एग्ज़ाम कराने के लिए आप डेट जो है जाहिर कर देते हो, दूसरी तरफ इतना गलत तो उत्तर दे करके दोस्तों को या फिर कह लीजिए सारे अभ्यर्थियों को आप एक मेंटलर मेंटल टॉर्चर जैसी कंडीशन में डाल देते हो कि लोग इतना ज़्यादा लेके चीज़ों को परेशान रहें कि वो अपना कंसंट्रेशन अपनी स्टडी पे फोकस ना कर पाएँ। दोस्तों वैसे जो भी आसान आसान प्रश्नों को गलत दिया गया है उस पर एक सरसरी निगाह देख लेते हैं। अलग अलग चैनल के माध्यम से आपको बताया जा चुका होगा कि कई सारे 10 से 12 प्रश्नों पे आपत्ति है जो गलत है और उनके साक्ष्य भी ढूंढे जा रहे हैं, साक्ष्य ढूंढ करके आपत्तियां भी दी जा रही हैं, दायर की जा रही हैं, और जिसके बेसिस पे सही आंसर जो आपने लगाया है उसका नंबर आपको दिया जाए, दिया जाएगा, इस बात की पूरी कोशिश हो रही है। तो देखिए, मैं भी एक सरसरी निगाह से आपको बता देता हूँ कि क्या आपत्तिजनक रहा, किस पे लोग आपत्तियाँ कर रहे हैं और कितना ऑथेंटिक होगा, कितना उस पे जो है, कितना उसमें दम है उस जो है क्वेश्चन को आपत्ति के दायरे में लाने का। देखिए, मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, सबसे पहले तो ये जो माना ये बी बी जो है बी सीरीज़ की है, तो इसमें सबसे पहले नंबर पे ये, इसको तो कोई काट ही नहीं सकता है। ये जो आप देख रहे हैं इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये क्वेश्चन का आंसर इन्होंने गलत दिया हुआ है। समावेशी कक्षा में किस प्रकार के छात्रों को शामिल किया जाता है, तो आंसर की के मुताबिक ये दे रहे हैं, जबकि सही आंसर ये है और ये आपत्तिजनक है और इसको बिना किसी साक्ष्य के ही ये मान लेंगे, क्योंकि समावेश का मतलब ही होता है कि सामान्य और विशिष्ट बच्चों को एक ही कक्षा में पढ़ाया जाए। तो सबसे पहले नंबर पे यही है जो आपत्तिजनक है और इसका नंबर सभी को मिलेगा, क्योंकि मैक्सिमम दोस्तों ने यही लगाया है, दूसरा लगाया है, तो ये एक नंबर बढ़ेंगे सबके। और आगे अगर हम जाएं थोड़ा सा, तो एक ये क्वेश्चन भी आप देखेंगे, ये नंबर छः वाला, ये भी विवादित है, क्योंकि देखिए इन्होंने क्या पूछा है, कौन सा संवेग का तत्व नहीं है, संवेग का तत्व नहीं है, इमोशन का तत्व नहीं है। तो इमोशन में तो संवेदना होती, बिना संवेदना के कैसे इमोशन, सेंसर के बिना कैसे इमोशन। तो यहाँ पे जो इन्होंने जो दिया हुआ है ये ये मान आ, आ, संवेग नहीं है, तो यहाँ पे इन्होंने संवेद को आंसर दे दिया, यानी कि आंसर की के मुताबिक ये सही है, जबकि सही क्या होगा, ये सही होगा। तो ये भी एक विवाद है, इन्होंने ये कह दिया कि ये संवेग का तत्व नहीं है जो इनकी आंसर किया है, जो कि बिल्कुल गलत है, यही आंसर होगा। तो ये भी विवाद में क्वेश्चन है। आगे जो अगला क्वेश्चन है जो आप उस पर आपत्ति लोग कर रहे हैं, आ, यहाँ पे एक ये जो था इस पे थोड़ा सा आपत्ति लोग कर रहे हैं, लेकिन ये फिलहाल ये सही है, इसका आंसर यही होगा। क्योंकि निगमन से आगमन ये कोई सूत्र नहीं है, आगमन विधि निगमन विधि दो अलग विधियाँ हैं और ये दृश्य से अदृश्य की ओर होता तो ये तो ठीक है, इस पे दिक्कत नहीं है। और एक क्वेश्चन और यहाँ पे है जो मनोविज्ञान का है जिसमें आपत्ति है और दो क्वेश्चन भी और इसमें है। जिस पे आपत्ति, हाँ ये जो है गिरोह की अवस्था वाला है जो है ये ये भी आपत्तिजनक क्वेश्चन है। गिरोह की अवस्था जो किताबों में पढ़ने को मिलेगा वो आपको आठ से ग्यारह वर्ष मिलेगा, सात से ग्यारह, आठ से ग्यारह ये मिल, पढ़ने को मिलता है, जबकि यहाँ पे इनके मुताबिक ये आंसर दिया जा रहा है जो कि गलत है। तो ये भी एक, इस पे भी एक नंबर आपको मिलेंगे, इसकी भी आपत्तियाँ लोग कर रहे हैं, तो सही आंसर यही होगा आपका। और बाकी यहाँ पे तो ठीक है, कोई कोई वैसा नहीं है आपत्तिजनक। हम्म इसके आगे हम एक क्वेश्चन और आगे जाएँगे तो मिलेगा हमें ये वाला जो है अधिगम का वक्र जो यहाँ पे दिया है, सीखने के वक्र के बारे में जो परिभाषा किताबों में जो लोग साक्ष्य दे रहे हैं उसमें गेट्स और अन्य का विकल्प दिया जा रहा है, जो कि इसमें विकल्प ही नहीं है। तो इस इस हिसाब से कह रहे हैं कि ये जो है सभी को इसका नंबर मिलना चाहिए, अगर आपत्ति दर्ज की जाए तो ये हटेगा या फिर इसका सभी को नंबर दिया जाएगा। तो मनोविज्ञान में ये जो है क्वेश्चन थे आपत्तिजनक, जिन्हें आप जो है आपत्ति के लिए दर्ज कर सकते हैं और इनके साक्ष्य आप भेज सकते हैं और इसके आधार पे आपको नंबर मिल जाएगा। और यहाँ पे जो एक क्वेश्चन ये तीसवां भी इसमें हमें नजर आ रहा है, कह रहे हैं कौन से अधिगम की एक विशेषता नहीं है पूछा है, तो अधिगम प्राणी के विवृद्धि है, ठीक है। और इन्होंने जो सही माना है, इन्होंने माना है कि ये वाला मान लिया अधिगम का अवलोकन प्रत्यक्ष रूप से किया जा सकता है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है भाई। अधिगम प्राणी के अभिवृद्धि कैसे, चूंकि अधिगम को विकास कहा गया है, अधिगम विकास है तो विकास जो है वो ग्रोथ कैसे हो सकता है, नहीं कि जो डेवलपमेंट है वो ग्रोथ है, learning is a growth of organism. तो इन्होंने कह दिया कि अधिगम प्राणी की अभिवृद्धि है, तो ये अधिगम प्राणी की अभिवृद्धि कहाँ है, ये तो गलत है। तो ये गलत, इन्होंने ये गलत ठहरा है तो ये भी गलत है, तो ये भी एक विवादित क्वेश्चन है। तो इतने क्वेश्चन यहाँ मनोविज्ञान में विवादित आपको मिलेंगे और इन पे आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। इसके बाद अगर हिंदी में जाते तो हिंदी में सबसे पहले ये जो यहाँ पे क्या कहते हैं, ये आपका जो दिया गया है क्या गद्यांश दिया, गद्यांश में साफ साफ इन्होंने लिखा है कि जो है प्रभावशाली भाषा में अपने विचारों पर भावनाओं को व्यक्त करना ही संप्रेषण है। अब ये देखिए उन्होंने साफ साफ लिखा है व्यक्त करना ही संप्रेषण है। बाद में फिर उन्होंने संप्रेषण कला क्या नहीं है, नहीं है मैं यही लिख दे रहे हैं, ये ये उत्तर दे रहे हैं, ठीक है, यानी कि इनके मुताबिक ये नहीं है, जबकि ये इन्होंने खुद पैसेज में दिया हुआ है, यानी अपनी ही बात को काट रहे हैं। तो इतना ज़्यादा आंख बंद करके कैसे आंसर की जारी कर दी गई, यही समझ में नहीं आता कि जो आपने पैसेज में दिया है उसी को आप गलत ठहरा रहे हैं, ये तो बहुत ही गलत है। और अब इसके लिए क्या कहा जाए, कैसे आंसर की जारी कर दी गई है।
और इसके बाद यहाँ पे अभी और तो हिंदी में इसके अलावा कोई ख़ास जो विवाद है वो नज़र नहीं आता है हिंदी में ख़ास तौर पे। और इसके बाद हम आगे जाएं तो हमें मिल जाएगा, हाँ यहाँ पे थोड़ा सा विवाद विरहणी और गृहिणी दोनों को गलत ठहराया जा रहा है, इस पे भी लोग आपत्ति दर्ज करा रहे हैं कि ये दोनों गलत है तो दोनों पे नंबर दिया जाना चाहिए। हाँ, इसकी भी अट्ठावन का भी विवाद है कि मेरी भवबाधा हरो में श्लेष अलंकार को सही माना गया, श्लेष के साथ भी और कई अलंकार हैं जो अन्य किताबों में मिल रहा है, तो ये भी एक विवाद का क्वेश्चन है, इस पर भी नंबर सभी को मिलेंगे, या तो किसी को या तो नंबर हटाया जाएगा, तो क्वेश्चन ही हटाया जाएगा। तो ये हिंदी के विवादित क्वेश्चन थे। इंग्लिश में तो सब ईजी था, इसमें विवाद जैसी स्थिति नहीं आ रही है, इसमें कोई विवाद की बात नहीं आ रही सामने, क्योंकि इसमें सब इजी, बहुत इजी। इस बार इंग्लिश वाले बहुत लकी रहे क्योंकि बहुत आसान पेपर इंग्लिश का था, इसमें बहुत ही सिंपल रहा, इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो न पता हो। और यहाँ पे संस्कृत भी कुल मिला के सही था। अब यहाँ पे एक दो क्वेश्चन पे आपत्ति जा रही है, जो एक यहाँ पे है, अभी आपको हम दिखाते हैं कि यहाँ पे ह्रस्व स्वर वाला जो मामला था यहाँ पे वो दिखाया जा रहा है कि वो गलत है, तो वही एक क्वेश्चन संस्कृत का है जो गलत दिखा। यहाँ पे भी अगर देखा जाए तो ये जो इन्होंने डा लिखा हुआ है इस पे इन्होंने हलंत क्यों लगा दिया, तो ये डा हलंत लगाने से काफ़ी लोगों ने जो है इसको अंगा पढ़ने की कोशिश किया या कुछ और पढ़ने की कोशिश किया, तो ये थोड़ा सा अस्पष्ट सा रहा। डा लिखा जाता है हलंत के साथ क्यों लिखा गया, तो इस पर भी कई सारे दोस्त कह रहे हैं कि ये इसने भी काफ़ी कंफ्यूज किया लोगों को कि लोगों ने नासिका लगा दिया, तो ये भी थोड़ा सा है, लेकिन अब ये बहुत पावरफुल तर्क नहीं है, इसलिए इस पर आपत्ति कम जा रही है। आ, हाँ, तो ये आपका छूट गया, यहीं पे है वो क्वेश्चन, यहीं पे कहीं स्किप हो गया, जहाँ पे आपको बताया गया कि ह्रस्व स्वर कौन सा नहीं है, ये कौन सा ह्रस्व नहीं होता है, नहीं होता तो भाई ये भी दीर्घ होता है, ये भी आपका ओ भी दीर्घ होता है, ये दोनों ह्रस्व नहीं होते हैं, तो इस बेसिस पे भी ये आपको एक नंबर दिला सकता है। तो ये संस्कृत में था। अब इसके बाद हम गणित में तो अभी कोई आपत्ति जैसी बात नहीं आई है, यहाँ पे सिर्फ एक जो है फ़ारेनहाइट वाले पे आपत्ति की गई है कि ये जो एस सी आर टी किताब में है फ़ारेनहाइट फार्मूले पे जो दिया गया है एक सवाल, उसका ये इसका किताबों में ये मिल रहा था, ये वाला बता रहे हैं लोग, जबकि आंसर ये दिया जा रहा है, ऐसे करके, हाँ सॉरी ये दिया गया, ये आंसर सही किया गया जबकि ये किताबों में दिया गया है ना, तो इस पर भी थोड़ा विवाद है, इस पर भी लोग साक्ष्य दे रहे हैं, तो इससे भी एक नंबर बढ़ने की संभावना है गणित में। अब इसके बाद जब हम मनोविज्ञान में आते हैं तो मनोविज्ञान में जो क्वेश्चन विवादित हो रहे हैं उसमें जो है आप देखेंगे तो देखिए अभी तो यहाँ पे ये सब ठीक है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा लोग जो है 125 में पीने के लिए सुरक्षित पानी को लोग आसुत जल का भी साक्ष्य दे रहे हैं और ताज़े जल का भी साक्ष्य, तो ये भी थोड़ा सा विवाद में क्वेश्चन आ रहा है जिसका सही माना गया है ये पीने योग्य पानी है। और इसके बाद जो है जो एक और विवाद का क्वेश्चन है, हम आगे बढ़ें तो हमें मिलेगा यहाँ पे और आगे है, इसमें भी देखिए किताबों में जो आप पढ़ेंगे तो सर्वाधिक ह्रास जो है वो अंटार्कटिका में पढ़ने को मिलता है। तो अंटार्कटिका के हिसाब से तो उपरोक्त में से कोई नहीं आंसर होना चाहिए, जबकि दक्षिण ध्रुव को मान लिया गया है। हालाँकि दक्षिण ध्रुव भी किताबों में पढ़ने को मिलता है। और इसके बाद फिर आप अब आगे जाएँगे तो ये विवाद का क्वेश्चन, क्योंकि ये आउट ऑफ सिलेबस पूछा गया है, करंट अफेयर्स जो है टेट में आज तक नहीं पूछा गया, टेट का ये कोर्स नहीं था तो उन्होंने अरण जो है क्यों पूछा इसको, तो ये भी बात विवाद का क्वेश्चन है। इसके भी नंबर ये हटना चाहिए कहने का, लोगों का कहना है, या फिर इसके नंबर सबको दिए जाए। और ये वाला विवादित है 140 वाला भी कि यहाँ पे जो सॉरी ये नहीं, सॉरी ये नहीं विवादित है, आगे है वो जो लोकसभा के चुनाव की वाली कंडीशन वाली वो था, आ, मैंने ध्यान नहीं दिया, तो बाकी ये सब ठीक है, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। तो हाँ, ये लोकसभा के चुनाव हेतु तो सूचना कौन जारी करता है, तो किताबों में राष्ट्रपति दिया गया है, इसका भी साक्ष्य लोग दे रहे हैं कि राष्ट्रपति एस की किताब में दिया गया है और अन्य किताबों में भी राष्ट्रपति है, जबकि इन्होंने आंसर की भारत का निर्वाचन आयोग माना हुआ है। आ, तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन हैं जो विवाद में हैं और इनके लिए आपत्तियाँ दर्ज कराई जा रही हैं। आप भी अपनी साक्ष्य के साथ अपनी आपत्तियाँ दर्ज कराएँ। आप देख रहे होंगे कि 10 से 12 क्वेश्चन हैं जो आपको विवादित दिख रहे हैं और इन पे जो है जो है आयोग को विचार करना होगा या जो भी पीएनपी को विचार करना होगा। और सबसे मतलब हैरानी ये होती है कि ये जानबूझ कर के क्यों ये इतने आसान आसान क्वेश्चन का जो तो एकदम डेड श्योर है, समावेशी शिक्षा वाला डेड श्योर है कि ऑप्शन सही है और जो गद्यांश वाला वो भी डेड श्योर है कि क्या होगा, लेकिन फिर भी पता नहीं कैसे ये गलत कर दिया गया है। I don't think so कि क्या मंशा है, क्या क्यों जान जानबूझ के ऐसी चीज़ें दी जाती जिससे अभ्यर्थी परेशान हो, भाई उनका मेंटल टॉर्चर एक तरह से हो रहा है, वो स्ट्रेस में है कि वो आगे की तैयारी करें अच्छे से या फिर वो इसी चीज़ों में अटके रहें, वो कोर्ट कोर्ट खेलें। तो ये बिल्कुल जो है तर्कसंगत नहीं है, ऐसा नहीं किया जाना चाहिए और जल्द से जल्द इन चीज़ों का निराकरण किया जाना चाहिए ताकि जो अभ्यर्थी जो है डेडलाइन पे हैं, आसपास हैं, वो जो है टेंशन फ्री होकर आगे की परीक्षा की प्रिपरेशन कर सकें, क्योंकि आप आगे की परीक्षा में भी ज़्यादा समय नहीं दे रहे हो। तो ऐसी स्थिति में ये तो एकदम सही दिया जाना चाहिए था आंसर की, जो विवाद जो कंट्रोवर्शियल नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन फिर भी हो गई है। तो आप अधिक से अधिक आपत्ति दर्ज कराएं और आपने मेहनत से प्रिपरेशन किया है तो आपकी मेहनत जो है जाया ना जाए और आप क्वालिफाई करें, अगले प्रिपरेशन पे फोकस करें। दोस्तों अपनी प्रतिक्रिया कमेंट में करें। बाकी आप, मैं यही कहूँगा कि आप जो है पॉजिटिव रहें, अपनी रिजल्ट के प्रति पॉजिटिव रहें, आपके साथ गलत नहीं होगा, आप सभी पास होंगे, बशर्ते अधिक से अधिक आपत्ति दर्ज करें और अपने हक के लिए लड़ें, क्योंकि यही सिस्टम बन गया है और तभी आप आगे कुछ कर पाएंगे। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।